Hello everyone, welcome to our channel the LearningAlgorithm. मेरा नाम राघव है। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ क्या C लैंग्वेज सीखना अभी भी वर्थ it है या फिर वर्थ it नहीं है। तो इस वीडियो में, छोटे से वीडियो में हम यही जानेंगे कि जब भी हम कॉलेज में एंटर करते हैं तो सबसे पहली जो लैंग्वेज हमारी होती है, मोस्टली जो होती है वो होती है C लैंग्वेज। बहुत सारे बच्चे भी बोलते हैं क्या C लैंग्वेज पढ़ना ज़रूरी है, क्या हम पाइथन से स्टार्ट नहीं कर सकते? तो मैं उसका एक आपको एक, एक एग्जाम्पल देता हूँ कि जब भी आप सपोज़ जाते हो कॉलेज में तो आपको सबसे पहले थोड़ा आदत डलाई जाती है। जैसे अब जैसे मैं जब गया था तो मेरे मुझे तो नॉलेज ही नहीं थी लैंग्वेज की। तो जैसे C लैंग्वेज है तो C लैंग्वेज में आपके जो सिंटैक्स होते हैं वो थोड़ा बड़े होते हैं। जैसे कि आपको अगर कोई चीज़ का इनपुट लेना है ना तो आपको पूरा लिखना पड़ता है, स्कैन है, परसेंटेज डी, सब सपोज आप किसी नंबर का ले रहे हैं तो परसेंटेज डी वगैरह डाल के, और कोई चीज़ प्रिंट करानी होती है तब भी हम जो प्रिंट कराते हैं सब नंबर ले रहे हैं तो परसेंटेज डी, करेक्टर ले रहे हैं तो परसेंटेज सी, तो उस हिसाब से आपको ये सारी चीज़ें मेंशन करनी पड़ती हैं। बट जब आप पाइथन पढ़ रहे होते हो तो पाइथन में आपको क्या होता है कि जो लैंग्वेज है इतनी सारे सिंटेक्स नहीं लिखने होते, इतना ज़्यादा लिखना नहीं पड़ता, थोड़े से में काम हो जाए। सपोज जैसे इनपुट लेना है तो आप इनपुट कीवर्ड डालते हो और सिंपल से आगे स्ट्रिंग में इनपुट ले लेते हो, और आप अगर नंबर लेना है तो नंबर इनपुट डाल के आप सीधे से जो भी नंबर लेना है आप इनपुट ले लेते हो। तो ये होता है पाइथन में। तो पाइथन में क्या होता है, आपको बहुत सारी चीज़ें लिखनी नहीं पड़ती हैं। तो और बट सी में क्या है कि आपको सारी चीज़ें लिखनी पड़ती हैं, सपोज एक एक चीज़ आपको मेंशन करनी पड़ती है। तो C लैंग्वेज सीखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आप जब बड़ी चीज़ें सीखोगे, सपोज जैसे कि आपने सारे सिंटेक्स एक एक चीज़ लिखना सीखा अच्छे से, और उसके बाद जब आप पाइथन पे मूव करोगे ना तो आपको चीज़ें बहुत आसान लगेंगी। क्योंकि अगर आप एक लैंग्वेज अच्छे से सीखते हो, अगर C लैंग्वेज आपने अच्छे से सीख ली तो हमें नहीं लगता जो बची हुई लैंग्वेज है, सपोज है सी, सी प्लस प्लस है, जावा है, पाइथन है, इसमें सिर्फ आपको सिंटेक्स ही चेंज करना है। जैसे कि आप अगर सी प्लस प्लस में मूव करते हो तो उसमें इनपुट के लिए सी इन और सी आउट प्रिंट कराने के लिए, और जब पाइथन में जाते हो तो सिंपल से आप प्रिंट स्टेटमेंट डालते हो और वो जो भी आप प्रिंट कराना चाहते हो वो प्रिंट हो जाता है। जावा में सिस्टम डॉट आउट करके वो भी आप प्रिंट करा लेते हो। तो सिर्फ सिंटेक्स का चेंज होता है, इसलिए बोलते हैं C लैंग्वेज जो है ना वो मदर लैंग्वेज बोली जाती है कि आप अगर इसको अच्छे से सीखोगे ना, इसको सीखने के बाद अगर कोई भी लैंग्वेज पे आप मूव करोगे ना तो बहुत आसानी से आप उन चीज़ों को सीख सकते हैं। तो हमें, मेरा ये मानना है कि अगर आप कॉलेज में एंटर करते हो तो सबसे पहले आप C लैंग्वेज को ही सीखो। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तब तक के लिए धन्यवाद।